हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, लगातार यहाँ पर जो है अध्यापक भर्ती की लेवल वन की परिणाम और लेवल टू की परिणामों को लेकर उम्मीदवार लगातार संघर्ष कर रहे हैं। पर दोस्तों, साथ ही इनके साथ एक और संघर्ष यहाँ पर जुड़ा हुआ है कि लेवल टू के अंदर 4500 पदों की बढ़ाने को लेकर, क्योंकि सरकार ने अध्यापक शिक्षक भर्ती के लिए यहाँ पर पद भी कम निकाले थे, जबकि पद भी ज़्यादा थे। तो इन चीज़ों पर दोस्तों आखिर क्या हुआ, क्या सरकारें जो हैं इस मांग को पूरा करेंगी या नहीं करेंगी, इसको लेकर दोस्तों आप सभी के लिए एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है। और साथ ही दोस्तों जो लेवल वन का परिणाम है, यहाँ पर सरकार को सीधा सीधा चेतावनी दी गई है कि अगर अगस्त के इस दिन तक आप सभी की परिणामें नहीं जारी होती है तो यहाँ पर फिर से एक बार बहुत ही बड़ा घेराव सचिव जी का यहाँ पर दोस्तों होने वाला है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को देने वाला हूँ, तो बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल study zone के साथ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप सभी के सामने उपेन्द्र यादव सर का एक अपडेट आया है, जिसमें कि बताया गया है कि दोस्तों आप चिंता ना करें, 24 से 24 और 25 यानी कि 24 अगस्त तक अध्यापक भर्ती का परिणाम नहीं जारी होता है तो 25 अगस्त को यहाँ पर धरना होगा और प्रदर्शन भी होगा। पीछे हटना और डरने वालों में से से नहीं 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 हुए हैं। और 10 अगस्त से कोई भी 10 अगस्त से 25 अगस्त तक की घोषित करने की बात थी और कार्य शांति प्रेम से होगा और इसका जल्द ही विसर्जन भी होगा। साथ ही दोस्तों उनका एक और ट्वीट है जो मैं आप सभी को यहाँ पर दोस्तों दिखाने वाला हूँ, जिसमें कि यह बताया जा रहा है कि यदि कर्मचारी चयन बोर्ड 24 और 25 अगस्त को अध्यापक भर्ती लेवल वन का परिणाम जारी कर देता है तो 25 अगस्त को धन्यवाद विज्ञापन चयनित अभ्यर्थियों के डाटा जल्द से जल्द बीकानेर निदेशक पहुंचाने का निवेदन कर कर साथ ही यहाँ पर सोशल मीडिया के माध्यम से सरकार को चयनित उम्मीदवारों के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है अपडेट दिया है। यहाँ पर जो है चौबीस अध्यापक भर्ती के लिए लेवल टू के परिणामों को जल्द से जल्द जारी करने की मांग की जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों अगर 25 तक आप सभी के रिजल्ट नहीं जारी होते हैं तो यहाँ पर फिर से एक बार बहुत ही बड़ा घेराव होने वाला है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद।